प्रेंट्स मेरे चानल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब के बगल में बैल बटन जरूर दबाएं ताकि आपको मेरे हर नई रेसिपी की जानकारी मिलती रहे नमस्ते दोस्तों हानी की रसवरे से हम आप सबी का स्वागत है हम लोग अक्सर गर में गी बनाते हैं मलाई से और उसकी जो खुर्चन बचती है उसे हमें समझ नहीं आता हम क्या बनाए उसी खुर्चन का इस्तमाल करते हुए मैंने ये मिठाई बनाई जो कि टेस्ट में बहुत लाजवा पनी सभी को बहुत पसंद आई तो आप लोग भी इसको एक बाद जरूर ट्राई कीजिगा ये खुर्चन मिठाई बनाने के लिए मैंने जो गी की खुर्चन बची थी एक कटोरी बोली है एक कटोरी ही छोटी मैंने मलाई के लिए है गर्की फ्रेश मलाई तीन से चार चमच हमने चीनी लिए है और थोड़ा तोड़ते हुए खुर्चन के जो लंप्स हैं गाठे हैं इनको तोड़ते हुए हमें इसे लगाता मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए पकाना है जैसे जैसे हमारी मलाई और चीनी गरम उत जाएगी वैसे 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 हमारी जो गांटे खूर्चन के आपको दिख रही है वो बिल्कुल जो हमारी मिश्रन में मेल्ट होती जाएगी बस हमें इसी तब तक पकाना है जब तक ये गाड़ा ना हो जाए जैसे जैसे चीनी पकती जाएगी वैसे वैसे हमारा मिश्रन भी गाड़ा होता जाएगा और एक जमने जैसे कंसिस्टेंसी में ये आ जाएगा बस अभी आपको इसको लगाता चलाते वे पकाना है करीब तीन से चार मिनिट में आपको मिश्रन अच्छी से गाड़ा हो देखे फ्रेंड्स करिए 3-4 मिनट हुए हैं हमारा मिश्रन बहुर अच्छी से गाड़ा हो गया और फूल गया है अब हम इसमें इलाइची का पाउडर डालेंगे और इसे अच्छी से मिक्स करेंगे और आप देखेंगे कि आपका जो मिश्रन है वह फूल भी गया है और जो क स्वाद आएगा तो बस अभी हमें से अच्छ से मिक्स करते हुए बस हमारा मिक्चर आल्मूस्ट रेडी है अभी हम कैस बन कर देंगे यहां मैंने एक प्लेट ली है जिसको अमने गी लगाकर ग्रीज कर दिया है उसमें अपने सारा मिश्वन डाल देंगे और मिश्वन को चमच यह स्पैचुला के हेल्प से साइट से आप इस तरह किसे लेवल कर लें और इसे सैट होने के लिए रग दें कर दें एक से डीड़ गंटे में रूम टेंप्रिचर पर यह अच्छे से साइट हो जाएगा यह आप चाहें तो फ्रिज में रखकर भी इसे साइट कर सकते हैं उसके बाद आप चाहें इसे अपने मंचाही टुकड़ों में कट करें यह देखिए फ्रेंड्स करीब दो गंटे हुए हैं मेरा मिश्टन बलकुल अच्छी से साइट हो चुका है अब एक तेज चाकू की मदद से आप इसके मंचाही टुकड़े करें और सर्फ करें आप लोग भी से जरूर से ट्राइक कीजेगा और मुझे बताएगा आपको कैसी लगी और अगर रेसेपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना बोलें थैंक यू